नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC junior assistant 2019 भर्ती को लेकर के यहाँ पर एक महत्वपूर्ण अपडेट है। साथ ही साथ UPSSSC से वन दरोगा भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कल से शुरू हो चुके हैं। इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण सूचनाएं और भी हैं। वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें आप सभी। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी होगी आप सभी को समय समय पर हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। एक तरफ जहां जूनियर असिस्टेंट 2019 भर्ती का रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद अब जो भी पद खाली बचे ज्वाइनिंग के पश्चात उन पदों पर वेटिंग सूची, प्रतीक्षा सूची आनी चाहिए। चूँकि UPSSSC से वेटिंग सूची आती ही नहीं है, इस वजह से भविष्य में भी इसकी उम्मीद नहीं है। तो उसी को लेकर के यहाँ पर निरंतर प्रयास चल रहा है कि वेटिंग सूची का प्रावधान हो और वेटिंग सूची आनी चाहिए। इसमें अगर वेटिंग सूची का प्रावधान होता है, अभी लेखपाल भर्ती चल रही है उसमें भी वेटिंग सूची आ सकती है, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती चल रही है उसमें भी वेटिंग सूची आ सकती है। कोई भी भर्ती हो UPSSSC की, सभी भर्तियों से वेटिंग सूची आना चाहिए। और यहाँ पर एक दूसरा मामला आप देखेंगे, जूनियर असिस्टेंट 2022 की जब नई भर्ती आने वाली है, PET 2021 से सूचना है और भर्ती का विज्ञापन कभी भी आ सकता है, हो सकता है इसी वीक में आ जाए। पदों की संख्या भी इस बार अच्छी है, पिछली बार की तुलना में पदों की संख्या इस बार लगभग जो है 3 गुने से भी ज़्यादा हो सकती है, 3 से 4 गुना तक भी हो सकता है पदों की संख्या। तो एक बार फिर से एकेडमिक को फाइनल मेरिट में न जोड़ा जाए, इसको लेकर के मांग की जा रही है। चाहे जूनियर असिस्टेंट की भर्ती हो या फिर स्टेनो वाली भर्ती में भी नंबर जुड़ते हैं एकेडमिक के साथ। आप लोगों सबको पता होगा जो UPSSSC भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, जूनियर असिस्टेंट, स्टेनो आदि की। तो लिखित अभी जो जूनियर असिस्टेंट 2019 का रिजल्ट आया है, इसमें एक मामला कोर्ट में है जिसमें लिखित परीक्षा के बावजूद मेरिट में अभ्यर्थी जो नहीं आ सके, मतलब वो रिटर्न में उनके नंबर ज़्यादा हैं लेकिन एकेडमिक उनका कम है। और उसके बाद जब फाइनल मेरिट बनी है जिसमें एकेडमिक और रिटर्न दोनों के नंबर जोड़े गए हैं, तो वहाँ पर वो मेरिट में नहीं आ सके। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की कनिष्ठ सहायक भर्ती परीक्षा 2019 को लेकर लिखित परीक्षा में अधिक अंक पाने के बावजूद एकेडमिक में कम अंक होने से मेरिट में पिछड़ने वाले अभ्यर्थियों ने एकेडमिक अंक को फाइनल मेरिट में जोड़ने का विरोध किया है। इसको लेकर प्रतीक्षा सूची संघर्ष समिति के अध्यक्ष संजय कुमार यादव व अन्य की याचिका पर हाईकोर्ट में सुनवाई हो रही है। अभ्यर्थियों की मांग है कि जब लिखित परीक्षा कराई जा रही है तो एकेडमिक अंक को फाइनल मेरिट में नहीं जोड़ा जाना चाहिए। जिनके देखिए जो पुराने अभ्यर्थी होंगे, पहले के पास आउट अभ्यर्थी होंगे, उनके एकेडमिक कम होंगे और जो अभी नए पास आउट अभ्यर्थी होंगे उनके एकेडमिक कहीं ना कहीं ज़्यादा होंगे। तो इसी वजह से आप देखेंगे आने वाली भर्ती में भी एकेडमिक हटाने की मांग की जा रही है। संजय यादव के अनुसार इस भर्ती परीक्षा में 65 अंकों की लिखित परीक्षा के साथ 130 प्रश्न, सभी प्रश्न आधे नंबर के, 65 नंबर के प्रश्न पेपर रिटर्न वाला और एकेडमिक के जो है 35 अंक निर्धारित है। इसमें भी first division, second division, third division के हिसाब से नंबर मिलते हैं।
इस भर्ती परीक्षा का परिणाम 3 अक्टूबर 2022 को जारी किया गया था। परीक्षा में सभी 130 प्रश्नों पर समान रूप से आधा अंक निर्धारित थे। उनके मुताबिक लिखित परीक्षा में एक एक सही उत्तर पर सिर्फ आधा आधा अंक हासिल कर अधिक अंक पाने के बावजूद फाइनल मेरिट में कई अभ्यर्थी इसलिए पिछड़ गए कि इधर कुछ वर्षों में छात्रों को एकेडमिक अंक अधिक मिले हैं। पहले परीक्षार्थियों को एकेडमिक परीक्षा में कम अंक मिलते थे। इस स्थिति में लिखित परीक्षा के आधार पर ही मेरिट तैयार किए जाने की मांग की गई है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने कहा है कि इस विशेष अपील एवं भविष्य में रिट याचिकाओं में अंतिम निर्णय हाई कोर्ट द्वारा पारित होने वाले आदेश के अधीन रहेगा। इधर इस मुद्दे को लेकर प्रतियोगी छात्र जल्द ही बैठक कर नई रणनीति तय करेंगे। आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में जो बेसिक की जो प्राथमिक की शिक्षक भर्ती होती है उसमें भी वही हाल है, चाहे जूनियर की भर्ती होती है उसमें भी वही हाल है। एकेडमिक अंक जोड़े जाते हैं, जिनके एकेडमिक अंक कम होते हैं रिटर्न में अच्छे नंबर होने के बावजूद वे अभ्यर्थी मेरिट में नहीं आ पाते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए दरोगा भर्ती 2020-21 वाला मेडिकल स्टार्ट हो चुका है और पहले दिन 50 अभ्यर्थियों में से उनचास पुलिस लाइन पहुँचे थे। इनमें से 32 अभ्यर्थी ही जांच में सफल हुए, 17 अभ्यर्थी अनफिट कर दिए गए हैं। प्रयागराज एसपी प्रोटोकॉल ने बताया कि डॉक्टरों का पैनल अभ्यर्थियों का मेडिकल परीक्षण कर रहा है। आंख, कान के साथ ही हाइड्रोसील व हार्निया आदि बीमारियों की जांच की जा रही है। अलग अलग कारणों से अनफिट हुए सत्रह अभ्यर्थियों को एक मौका दिया गया है। अब ये मंडलीय बोर्ड में अपील करेंगे। वहां पर डॉक्टरों की टीम एक बार फिर से जांच करेगी। अगर वहां से सफल हुए तो भर्ती में शामिल कर दिया जाएगा। तो प्रयागराज, फतेहपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ और छत्तीसगढ़ के 405 अभ्यर्थियों का मेडिकल परीक्षण और चरित्र सत्यापन पुलिस लाइन में किया जाना है। रोज 50 अभ्यर्थियों को परीक्षण के लिए बुलाया जा रहा है। अभ्यर्थियों का 31 अक्टूबर तक सत्यापन चलेगा। साल्वर गिरोह पर पहले से थी एसटीएफ की नज़र। PET 2022 एग्जाम कई साल्वर पकड़े गए हैं। बहुत सारे परीक्षार्थियों ने परीक्षा छोड़ दी और दूर सेंटर होने की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें हुई अभ्यर्थियों को आने जाने में। जबकि यह केवल प्रारंभिक अर्हता परीक्षा थी। पिछली बार देखेंगे सत्रह लाख अभ्यर्थी एक दिन में परीक्षा कराई गई थी, लेकिन सेंटर अपने बगल वाले ज़िले में होने की वजह से बहुत ज़्यादा दिक्कतें सबको नहीं हुई थी। लेकिन इस बार केवल सेंटर दूर होने की वजह से कितनी दिक्कतें हुई हैं। स्टेनोग्राफर ssc की तरफ से स्टेनोग्राफर ग्रेड सी और डी पर सात सौ चौंसठ का चयन किया गया है। रिजल्ट यहाँ पर जारी हुआ है अंतिम रूप से और मेरिट के अनुसार विभाग भी आवंटित कर दिया गया है। जल्द नियुक्ति पत्र जारी होगा। बाकी आप पढ़ लीजिएगा अगर आपके काम का हो तो। एक है यहाँ पर सहकारिता भर्ती है। 2012 से 17 के बीच में 2324 पदों पर यह भर्ती प्रक्रिया की गई थी। इसमें घोटाले को लेकर के एसआईटी जांच कर रही है और आरोप पत्र तैयार करने के लिए इस मामले की जांच कर रही विशेष अनुसंधान दल। एसआईटी के विवेचना अधिकारियों ने अब भर्तियों के माध्यम से चयनित होकर नौकरी कर रहे अभ्यर्थियों को सीआरपीसी की धारा इक्यानवे ऑफ 160 के तहत नोटिस भेजकर बुलाया है। माना जा रहा है कि एसआईटी इनसे ओएमआर सीट में हुए खेल के बाबत कुछ जानने की कोशिश कर सकती है।
आप देखेंगे इनमें जो भर्ती कराने वाली संस्था सेवा मंडल के तत्कालीन अध्यक्षों, सचिवों के साथ ही अन्य अधिकारी भी नामजद किए गए थे। एसआईटी द्वारा अभ्यर्थियों को भेजे गए पत्र में लिखा है कि भर्ती अनियमितता की विवेचना चल रही है। इस मामले में आपका अभिकथन पक्ष अंकित किया जाना है। तो यहाँ पर हुई थी भर्तियाँ इन विभाग में और इन पदों के लिए हुई थी भर्तियाँ। पीईटी सेंधमारी करने वाला एक गिरोह सोराहों से हो रहा था संचालित। यहाँ पर देखिए जो वन दरोगा भर्ती है, इसके लिए कल से आवेदन शुरू हो चुके हैं। पच्चीस रुपया आवेदन किया है और जब मेंस के लिए जब शॉर्टलिस्ट होंगे तो वहाँ पर आप फिर मुख्य परीक्षा के लिए पेमेंट करना होगा। सत्रह से और लास्ट डेट यहाँ पर है छः नवंबर 2022। तो अगर आप एलिजिबल हो तो आप लास्ट डेट से पहले ही आवेदन कर लीजिएगा। परीक्षा तिथि जल्द ही सूचित उसकी नोटिस आएगी। और अगर यहाँ पर UPSSSC PET 2021 के स्कोर के आधार पर ही आप ये फॉर्म भर पाएंगे। टोटल जो पदों की संख्या है सात सौ एक, अनरिजर्व दो सौ अट्ठासी, ओ बी सी एक सौ तिरसठ, यहाँ पर यू आर लिखना चाहिए, ई डब्ल्यू एस सत्तर, एस सी एक सौ साठ, एस टी बीस। इसी तरह से क्षैतिज आरक्षण में भी सीटों का बंटवारा हुआ है। इसमें जो है स्नातक होना चाहिए, गणित भौतिकी कोई भी दो विषय होना चाहिए इनमें से, गणित भौतिकी, रसायन, वनस्पति, प्राणीशास्त्र, वानिकी, भूविज्ञान, कृषि, सांख्यिकी, पर्यावरण, इनमें से कोई भी दो विषय आपके स्नातक डिग्री में होने चाहिए। या इंजीनियरिंग में स्नातक डिग्री हो या पशु चिकित्सा में बैचलर डिग्री हो, वेटरनरी साइंस में। आयु सीमा इक्कीस से चालीस, एक सात दो हज़ार बाईस से देखा जाएगा आयु को। इसके अलावा कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड भी हैं, शारीरिक मानक भी हैं। पुरुष की ऊंचाई एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, महिला की एक सौ पचास, छाती उन्यासी से चौरासी, फुलाने पर चौरासी, और इसी तरह से महिला के लिए सेवेंटी फोर से सेवेंटी नाइन। दौड़ना यहाँ पर है चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर पैदल चलें, महिलाओं के लिए चार घंटे में चौदह किलोमीटर पैदल चलें। जैसे वन रक्षक वाली अभी आप देखेंगे इसी प्रकार से उनके भी फिजिकल होते हैं, जिनकी परीक्षा इक्कीस अगस्त को हुई थी। तो ये कुल मिलाकर के एक महत्वपूर्ण अपडेट थी इस वीडियो के माध्यम से। आगे की जो भी ऑथेंटिक सही जानकारी, जो भी महत्वपूर्ण सूचना होगी, समय समय पर आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से जानकारी मिलती रहेगी। बाकी आपके मन में कोई भी सवाल हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को आप लोग लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।